हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z sixty one Pro Android mobile phone में आप कलर करेक्शन सेटिंग को इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी ऑन कैसे कर सकते हैं, और ये कलर करेक्शन सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करना है फ़ोन का, और आपको सेटिंग पेज में नीचे की साइड आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये एक्सेसिबिलिटी का, एक्सेसिबिलिटी पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में नीचे आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये कलर करेक्शन का, ठीक है। कलर करेक्शन पे सिलेक्ट करना है। अब आपको कलर करेक्शन के इस पेज में आपको यूज़ कलर करेक्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दिया हुआ है, इस बटन को सिलेक्ट करना है तो आपकी ये सेटिंग इनेबल हो जाती है, ठीक है। अभी सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ। आप ये देख सकते हैं मैं अपने मोबाइल फ़ोन के बैक पेज पे आ गया हूँ। तो यहाँ पे ये तीनों आइकन जो आपको दिख रहे हैं ना, ये तीनों आइकन, इनका कलर जो है थोड़ा ब्लैक हो गया है, ठीक है। ये सेटिंग ऑन करने से क्या होता है कि कोई भी आइकन का कलर होता है ना, या आपके मोबाइल फ़ोन में कहीं पर भी कलर होगा ना, उसका कलर थोड़ा डल हो जाएगा, मतलब फीका सा हो जाता है थोड़ा कलर, ठीक है। जैसे कि आप ये मेरे मैग्नीफिकेशन का आइकन से आप जो है अंतर समझ पाएंगे, जैसे कि ये ब्लैक सा हो रहा है ना, ठीक है। ये सेटिंग ऑन करने से अब मैं इस सेटिंग को ऑफ कर देता हूँ तो देखिए मेरे मैग्नीफिकेशन का कलर लाइट रेड हो जाता है, ठीक है। तो ये सेटिंग इनेबल करने से आपके पूरे मोबाइल सिस्टम पे ये सेटिंग अप्लाई होती है। जहाँ कहीं भी आपके कलर होंगे ना, उनका कलर जो है थोड़ा डल हो जाता है। ये आप देखिए मेरे मोबाइल फ़ोन के वॉलपेपर का कलर और जो ऐप आइकन्स है ना, इनके कलर देखिए कैसे हो चुके हैं, ठीक है। इस सेटिंग को इनेबल करके आप अंतर देख पाएंगे। अगर मेरे सेकंड कैमरे से अगर आपको ये ठीक से डिफरेंस अगर नहीं दिख पा रहा है तो, ठीक है। इस सेटिंग को आप इनेबल करके देखिएगा, आपके कलर्स में थोड़ा फ़र्क आ जाता है, ठीक है। ये सेटिंग ऐसे काम करती है आपके मोबाइल फ़ोन में। अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके फ़ोन में। इसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे सर्च बार में आपको टाइप करना है कलर करेक्शन, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है वो आपको पूरा टाइप करना है। तो आपको नीचे की साइड में ना ऑप्शन शो हो जाएगा कलर करेक्शन का, इसे सेलेक्ट करना है। इससे होता क्या है, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा, ठीक है। तो ये सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका है आपके फ़ोन में।